असलाम लेकुम सूडेंस, वाज हमने इस नुकलोटाइड मेटाबॉलिजम का लास्ट टॉपिक डिसकस करना है, that is पारमाइडीन की सेंथसिस और डीग्रडेशन, पारमाइडीन जो है वो बेसस होती है, कौन कौन सी बेस होती है, यूरसल होती है, थाइमीन होती है, एन साइटोसीन दोनों में होती है, इस टॉपिक के अंदर हमने यूरसीन या हमारे पास जो यूम्प है, यानि यूरदाइन मोनोफॉस्वेट उसकी संथसिस को डिसकस करेंगे, फिर ये देखेंगे कि यूरदीन, मोनोफॉस्वेट, डायन ट्राइफॉस्वेट में किस तरह स साइटोसीन, डायफॉस्वेट और ट्राइफॉस्वेट बना सकते हैं, ये भी देखेंगे कि किस तरह इनकी इंटर कर्वर्जन से डियॉक्सी थाइमटीन, मोनोफॉस्वेट और डायफॉस्वेट सो गेरा बन सकते हैं, तो बेसिकली जो डिसकस हमने डिटेल में करनी है, यूम्प की सेंथेज़ और यूरदीन, मोनोफॉस्वेट की सेंथेज़ को डिसकस करना है, इसकी और प्यूरीन सेंथेज़ का सबसे बेसिक डिफरंस जो है, वो यह है, कि प्यूरीन सेंथेज़ में हमारे पास एक अल्रेडी बना बनाया मॉलिक्यूल था, राइबोस यहां पर ग्लुटामीन डुनेट करेगा, अमाइड ग्रूप और एसपाटीड भी डुञाएट करेगा, और कार्भन भी हम कहां से लेंगे, कब नायकसाइब से देंगे, प्यूरीन में ग्लाइसीन से देंगे, जब के यहां पर ग्लाइसीन यूज नहीं हो रहा, तो स्टा Carbomile Phosphate, what? Carbomile Phosphate, okay? Here we have Glutamide, that used her Mind Groups, so Glutamide will come out and two ADPs will come out, okay? This is also a step, now, you know what to say that This CPS-1 SPS-2, CPS-1 enzyme is used and where did it work, which is used in Uria Cycle, okay? In Uria Cycle, in CPS-1 Stated mucha Carbomile Phosphate, बनता है फिर एक और बार जो इस पेरे में बंदाई हुई है उसने वो यह पताई भी है कि हमारे पास जो कार्बोमाइल फॉसफेट का नेक्स्ट एंजाइम है युरिया साइकल के अंदर और नथाइन चांस कर्बॉक्सी माइलेज अगर वो एपसंट होगा तो कार्बोमाइल फॉसफेट की जो सेंथेज़ है वो जादा हो जाएगी सीपीएस टू के इंफ्यूलन्स में भी और जादा से जादा से जादा पाइर कार्बोमाइल एसपार्टेट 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 अब ये जो dihydroauroteate है, इसके ओपर होनी है dehydrogenation, इसके ओपर क्या होनी है dehydrogenation, dihydroaurotate dehydrogenase की presence में, और di hydro यानि 2 hydrogen निकल जाएंगे, तो सिर्फ क्या बच जाएगा? aurotate बच जाएगा, जिसको aurotic acid भी बोलते हैं, तो यहाँ तक आपको समझा रही है कि सबसे पहले बना कारबमाइल फॉस्पट, फिर बना डाय हाइडो ओरटेट, फिर डाय हाइडो निकल गए, डिहाइडोजिनेशन हो गही तो क्या बच गया ओरटेट या ओरॉटिक एसट, अब जो ये तीन एंजाइम यूज होए हैं, य चाहे वो aspartate transcarboxymylase है या फिर वो हमारे पास या फिर यह तीस्टा वाला है जिसकी प्रेजन्स में मारपस डाय हाइडो औरटेट बना है यह डाय हाइडो औरटेज होता है ठीक है डाय हाइडो औरटेज वो गहता है यह जो तीनों इंजाइम पहले तीन रियक्शन में यह एक ही एंजाइम है CDA उसकी तीनों डुमेंज है और यह मल्टी फंक्शनल डुमें की एक एक जामपल हो गई ठीक है उसके बाद यह जो डाय हाइडो औरटेज डिहाइडो जिनीज है इसकी बाद आपने की याद रतनी है कि सारे साइटोसॉलिक एंजाइम है लेकिन यह इनर माइटोकॉंड्रियल एंजाइम है ठीक है यहां तक आपको समझा गया कि क्या चीज बन चुकी है हमारे पास औरटेट बन गया है औरटेट से आगे क्या होगा अभी हम साधी साथ बुक से भी इसको देख लेंगे औरटेट यह जिसको हम औरोटी केसर कहते हैं इससे आ निकल आएंगे जो फॉस्पोराइबोसाइल औरटेट में एड हो जाएगा तो यह हमारे पास बन जाएगा ओरटेडीन मोनोफॉसफेट बन जाएगा अब इस औरटेडीन मोनोफॉसफेट से एक करबन डाइकसाइड निकाल दिया जाएगा डी करबॉक्सीलेशन की है कि सबसे पहले हमारे पास क्या था गळूड़ामीन था दो एकिप थे और करबन डायगसाइड था तो क्या बना था हमारे पास कार्बोमाईल फॉसपेड बना था उसमें एस-पार्टेट बन जाता है कार्बोमाईल सपर bon d connect कीउ टe एक्ट के एक्ट गर रहा था तो वो क और ट्रीजिं warm आइड्सक्राइब कोर्थ जाता है अब जो एक ofo Zenh technically के अंधर तो यह तो यह किसमें कपड़िगा ऐस उत्रा ऑगे Saramom हम uridine triphosphate free synthesizekaa तो इससे cytodine triphosphate भी च्रमारी यूरी मैडिज ऑडों आठ Quốc प्रेस च्वालमीन से ले छो निकल आएगा 163C यहां पे ATPS ढूदाए साथ हाँ एभी उ herself कि होग चॉल यहां परats गसिण बीझा होगा क्या ओडिये सी mínimo 3 double Cks in तो इस तरह हमारे बाद यह पारिमाइडीन संथेजिस है अगर बुक के अंदर भी आप देखेंगे तो स्टेप वाइस बिलकुल ऐसे ही है और बहुत जादा एजी है जो यहां पर बताइवी है वो एक लेनेकर बतायु है मैं आपको बताया dat जो पहले तीनों इंजाए वो एक ही डूमेन का पार्ट है ऑफियूप्त आफियू तरह तरह यह तो पाता słuठीड आप और बाडी में UMP के लेवल्स डिक्रीज हो जाएंगे जिसके विरसे DNA संतसिस रुख जाएगी और मगैलोब्लास्टिक अनीमिया और दूसरे क्लेनिकल क्लोलेट्स हो सकते हैं ठीक है जी नेक्स एक बात यहां पर इंपॉर्टन की विए वो मैं आपको इस ग्राफ सी बिता देती हूं कि यह बहुत जादा इंपॉर्टन भी और बहुत जादा इजी भी है वो कह रहा है कि यह हमाई पास जो होता है न डियॉक्सी साइटोसीन डायफॉसफेट अचा सिंपल हमने क्य संतेसाइज किया था यूएपी से अम क्या भी भिना सकते थे आगे जाके यूडीपी और यूटीपी और उस्वें क्या बी संतेसाइज कर रहे थे ची तरहां जुए हमाई पस राइबो नुकलोसाइज है और इंको गर अगर हमने दिटेल में पढ़ लिया है कि यह जादित Ducatase की मदद से Dioxy Ribonucleotide में भी हम इनको Convert कर सकते हैं अब वो कह रहा है कि अगर आपके पास Dioxy Cytodine Diphosphate है तो इसमें से अगर आप Phosphate Group निकाल लेंगे तो यह Cytodine Monophosphate में Convert होगा और अगर अगर आप इसको D-Aminate करेंगे यानि अमोनिया निकाल देंगे तो वो Dump में Convert हो जाएगा D-UMP में Convert हो जाएगा सेम एज D-UDP से भी अगर आप Phosphate निकलते हैं तो वो भी D-UMP में Convert हो जाता है अब यह Dump जो है Thymidylate Synthetase की Presence में DTMP में Convert होता है अगर आप किसी को ऐसी ड्रॉक देरें जिसमें फ्लोरो यूरसल है फ्लोरो यूरसल जो है आके हमारे पास Thymidylate Synthetase को इंहिबिट करता है तो DTMP की Synthetase रोग देता है DTMP नहीं बनेगा, DNA नहीं बनेगा, DNA नहीं बनेगा तो RBCs मिचूर नहीं होंगे वो मिचूर नहीं होंगे तो अनीमिया डिवेलप हो जाएगा इसी तरह डाय है जब आया है तो इसको अपनी फॉर्म में दुबारा जाने के लिए क्या चाहिए होता है, यहाँ पर डाय हाइडरो फॉलेट रिडक्टेस चाहिए जिसकी प्रेजन्स में दुबारा यह टर्टरा हाइडरो फॉलेट में कनवर्ट होके अपनी एक्टर फॉर्म में वापस जाता है तो मीथो ट्रेक्सेट यह एंटी कैंसर ड्रॉग्स हैं, अगर आप यह देते हैं तो आप यहाँ पर डाय हाइडरो रिडक्टेस को इन्हिबिट कर देते हैं, जिसके वज़ाँ से टर्टरा हाइडरो फॉलेट नहीं होता है, तो डीटी एम्टी की सेंथेस नहीं होती है, तो यह एंटी कैंसर है, और यह मैलनोमा की केस में मिथोटरक्सेट यूज की जाती है, किसको इन्हिबिट करेगी डाय हाइडरो फॉलेट रिडक्टीस को और 5-फलोरो युरसल किसको इन्हिबिट करती है, थामडायलेट संथर्टेस को, तो यही बात है हमारे पास प्यूर केसिट की फो में रिलीस कर जाती है लेकिन पायरमाइडीन जो है वो कलिफड हो जाता है और मोर सॉलेबल प्रोडक्ट्स में गर्वर्ट होता है जैसे कि बीटा ऐलनीन या अमाइनो आईजो ब्यूटरीट वगएरा साथ ही साथ अमूनियां काबन डैक्साइट भी होते हैं ज